अब जो आपको एक बार फिर से स्वागते हैं अब जिस्टरह के पहले वाला जो वीडियो था जुमिलमें कैसे चाहते हैं से बेस्ट आप यदि कुसंस आपको वहाँ पे मिलते हैं तो आपका जो टाइम डूरेशन है वो बहुत ही कम हो जाएगा और इस टाइम डूरेशन से आपको जो बेनिफीट है वो काफी बेनिफीट मिलेगा तो आज जो मेरा कहना है कि जहां से आपको इन फॉर्मूलों से सोल हो जाएंगे तो मतलब आपको तीन से चार सेकिंड में आप किसी भी जो लिंग राजिन से हमिल्टोनियन है वो कनवर्जन कर सकते हो जिदि आपको options given है तो नहीं तो आपको क्या करना पड़ेगा systematic method से आपको follow करना पड़ेगा ठीक है तो मैं एक जो point था वो discuss कर चुका था जो यह था कि half mv square plus v equals to p square by 2m और potential energy systematic से plus है तो minus है और minus है तो plus है अब अपन बात करेंगे next three points पे बड़े उससे पहले में आपको एक बार वापिस ते revise करा दूँ यह first जो जो अपना concept है इसकी उपर मैं questions लेता हूं देगो देखने में ऐसा लग रहा होगा systematic method से पता नहीं कैसे क्या solve होगा आप systematic method से भी इसको solve कर सकते हो easily solve हो जाएगा बड़ अपन तो यहां पर discuss कर रहे है so trick के लिए तो उसकी लिए बात करते देखो यहां पर क्या है half M की जगे यह रहा और यह portion पूरा M मैंने कहा था M function हो सकता है coordinate और T का तो यह M हो गया पूरा और X dot यह velocity होगी और minus M GFX है potential energy में कोई भी चेंजमेंट नहीं होगा plus है तो minus और minus है तो यहां पर क्या हो है minus तो अब इसको systematic जो इसका Hamiltonian आएगा वो क्या है का देखो H equals to P square तो P X square क्योंकि देखो X dot square है तो मने X square लिख दिया upon 2 M, M का मतलब क्या है 2 M तो है इसे कैसे और M के साथ में क्या है 1 plus del F upon delta X का whole square ठीक है और यह potential energy क्या हो जाएगी plus हो जाएगी M GFX ठीक है systematic तरीके से अपने इसको solve कर देगे ठीक है और वैसे आप so trick से एक मिनट में हो जाएगा question देखने की जरूत नहीं तो आप ऐसे तरीके से किसी भी Hamiltonian से लेंगराजिन में जा सकते हो और लेंगराजिन से Hamiltonian में जा सकते हो तो पहला question हो गया अब अपन कुछ points की बाद कर देखो किस तरीके से second point अपना यह है कि यह इस तरीके की form है half m v minus plus alpha का all square तो इसको जो Hamilton यह नव होगा p square by 2m minus है तो plus और plus है तो minus alpha p पर एक धान रगना है here alpha should not be function of velocity function नहीं होना चाहिए velocity ठीक है function हो सकता है coordinate का और time का उसके साथ देखो second इसी पर बात कर लेते problem 2 पर बेश देखो किस तरीके मैंने questions लिया है देखो half m v plus a का all square तो क्या यही safe है अब इसका क्या होगा Hamiltonian वह अपन को चेक करना है तो directly Hamiltonian निकाल सकते हो क्या P square by 2m P square by 2m ऐसे कैसे P square by 2m और देखो plus है नहीं यहापे तो देखो यहापे plus था यहापे plus है तो यहापे क्या हैगा minus तो minus और फिर क्या है alpha P alpha क्या है यहापे alpha यह रहा देखो v minus alpha यह रहा v plus alpha तो alpha क्या है ए ठीक है उसके बाद अपना क्या है P तो P यह लो आपका Hamiltonian तो आप directly आप उसी method से करो और चाहिए आप sort trick से करो easily आपका क्यूशन sold हो जाएगा तो दिस तरह के से आपने यह देखा उसी तरीके से क्यूशन और देखते है अपन देखो यह देखो एक क्यूशन यह आया हुआ है देखो क्या है यह देखो अपन देखते है थैड़ वाले फिर वाइस वर्सा भी देखेंगे हमिल्टोलिन दियावा लेंगराजी निकालेंगे इसका ठीक है तो देखो फोर्थ थैड़ ओप्सन है half m v square plus minus alpha v dash तो यह होगा p minus plus alpha का only square 2m alpha हो सकता है qi और t तो यह क्यूशन दिया देखो half m v square safe है plus alpha की जगे c और v dash r dot v alpha क्या हो गया है c r और potential energy आप एजटीज लिखनी है तो इसका क्या होगा देखो p plus है तो minus और minus है तो plus यहाँ पर क्या है plus ठीक है plus है तो क्या है minus तो p ठीक है उसके बाद यहाँ पर क्या plus तो minus आएगा उसके बाद क्या alpha alpha क्या है c r c r और का whole square by 2m और potential energy यहाँ पर क्या नेगिटिव तो plus v of r यह लौप का potential तो किसी भी लेंगराजियन को आप इस method से soul कर सकते हो बड़ मैं कह रहा हूं कुछी क्यूशन में लगेगा और वह भी क्यूशन 90 से 95 परसेंट only 5 परसेंट ऐसे क्यूशन होगी जिनमें आपको क्या करना पड़ेगा systematic method फोलो करना पड़ेगा उसकी वज़े से आपको क्या है कि कुछ क्यूशन में किसी तरीके की जो velocity है वो addition आ जाता है उसकी वज़े से अपने को यह method नहीं लग पाते है तो चार formula से आप कोई भी क्या देखो उसके बाद अपने क्यूसन देखता है यह ठीक है उस पर मैंने क्यूसन लिख रहा देखो l equals to minus alpha 1 minus x dot square minus v of x तो क्या यही safe है क्या minus m0 root 1 minus v square upon c square compare करो तो यहाँ पर देखो minus तो यहाँ पर भी है अब m0 m0 का मतलब क्या हो गया है यहाँ पर alpha है c का मतलब 1 है तो अब directly Hamiltonian से यहाँ जा सकते हो तो यह Hamiltonian होगा क्या होगा root root के अंदर क्या है का P square P square C square की जोगे क्या है 1 plus m0 square m0 square alpha square और c की power 4 का मतलब 1 यहाँ Hamiltonian आगे directly से किसी भी तरीके से इस तरीके से हो तो आप उनको directly इसे शोल कर सकते हो अब एक कुशन देखते हैं wise versa अपन को Hamiltonian दिया हुआ हो तो लेंगराजीन किस तरीके से अपन convert करें ठीक है यह कुशन है और net है 2017 June में पूछा गया है यह कुशन आप इसको systematic तरीके से एक बार सोल करके देखना और यदि एक बार में हो जाए तो यह मानना कि आप कर सकते हो नहीं हो तो भी आप कर सकते हो ऐसी कोई बात नहीं है बट ऐसी try मारना कि execution हो जाए तो यह तो potential energy रहते है इसको मैं systematic तरीके से लिखता हूँ देगो Hamiltonian दिया हुआ है क्या है alpha x square p plus p square by 2m और plus half omega square x square यह दिया वार तो एक काम करो इससे कौन सा method लगेगा आपको कौन से shape ऐसी लग रही है potential energy को छोड़ो ऐसा कुछ लग रहा है गया p square plus alpha p यह safe नहीं मिल रही है आपको देगो p square p square by 2m plus minus या plus minus कुछ भी हो सकता है alpha p ठीक है तो आप इसको direct इसमें कैसे convert करोगे देगो direct 1 by 2m ठीक है उसके बाद v ठीक है उसके बाद क्या आएगा v तो v ठीक है अब v आ जाएगा इसके इंदर plus minus का check करना तो यहाँ पर क्या है देखो p square by 2m plus alpha p तो यहाँ पर plus है तो यहाँ क्या आएगा minus ठीक है अलफा क्या अपना alpha देखो यह रहा p के साथ वाल इटरम याणि alpha x square याणि alpha x square यह लो भाई alpha x square alpha का मान है आपे ठीक है और का whole square बैस और directly आपको क्या लिख देना है potential energy को minus 1 by 2 omega square x square क्योंकि प्लस है तो minus आती और minus आती दो प्लस आती तो यह इसका लिख राजियन हो गया direct यह लिख राजियन लो इसका तो क्या है कि directly किसी चुछ को क्यूशन को आप कर सकते हो इसी method से बट कुछ क्यूशन में आपको systematic method follow करना पड़ेगा तो अब तक के जितने भी वीडियो है अपने हेमिल्टोनियन से लिंगराजियन तक आये हैं उनके एक एक दो क्यूशन करवाएं example के रूप में और सारा method करवाया है तो आप complete रूप से आप इतना तो आपका हो चुका है कि आप जो students का जो मेरे पास message आए है कि जो example है वो कम करवाएं है कि सार जो example है वो कम करवाएं है आज जो पीछे के जो previous year जो वीडियो है उनमें तो आज मेरा यही मकसद है कि जहां तक अपने topic हो चुके है ना उनमें जितने भी previous year में जो examination में questions पूछे गए हैं उन पे आज अपन discuss कर कर वाऊंगा आज एक भी questions इसलिए नहीं कर वाऊंगा क्योंकि मैं करवा चुका हूँ उसमें आप follow कि जी नहीं आता तो comment box में आप comment करके बता सकते हैं मों यहां पे 101% उसको systematic method से करके बता हूँगा आज अपन यह देखना चाहते हैं कि जो अपन अब तक पड़ा है उसमे जो प्रियस्वेर की जो examination में जो questions आये वे हैं उनमें जो time duration है वो time duration कैसे अपन कम कर सकते हैं ताकि अपने जो marks हैं उनको अपन गेन कर सकते हैं maximum to maximum तो इसलिए अपन क्या कर रहे हैं आज combination में एक साथ solve कर रहे हैं जेस net, tiffer, gate और IIT jam का जो अभी तक अपन ने classical mechanics से पढ़ा है तो one by one चलते हैं अपन, सबसे पहले मैं questions ले रहा हूँ, IIT jam 2015 में ये question पूछा गया था और आपको देखते हैं ये questions करना है, कोई भी systematic method नहीं करना, मतलब 1 से 3 या 4 से 5 seconds में ये questions solve हो जाना चाहिए आपका, तो systematic method से अपन चलते हैं और पहला question देखते हैं जो IIT jam में पू तो पहली जो problem में मैंने IIT jam से उठाया है, उसके बाद IIT jam के बाद T4, Jest, Net में चलेंगे सारी जो problem में उनको discuss करेंगे, तो पहला problem है कि जो IIT jam में पूछा गया था, ये mass M lying on horizontal frictionless surface, कि horizontal surface के उपर lie कर रहा है, ठीक है, और frictionless is connected to one end of the spring, the other end of the spring is connected to a well as shown in the figure, at T equals to zero, the mass is given or implies, T equals to zero के उपर, mass को imply किया जाता है, दबाया जाता है, ठीक है, the time dependency of the displacement and the velocity of the mass in term of non-zero constant A and B are given, तो इसका जो systematic method है, वो यदि चेक करना किसी को, तो अपना SSM का वीडियो देखें, उसके बाद आपको 101% बात है, इसका systematic method आप चोल कर सकते हो, या Lengrajin से भी कर सक सकते हो, Lengrajin लिख सकते हो, इसका उसके बाद equation of motion से general equation solve कर सकते हो, तो ये आपका systematic method है, पर मैं यहाँ कोई systematic method discuss नहीं करने वाला हूँ, कोई भी किस वन में, क्योंकि मैंने already सारे जो वीडियोज है, उनमें बताया है, कि आप sort tricks से कैसे question कर सकते हो, क्योंकि time duration कम करना ही, एक आपको knowledge already है, मुझे पता है, या फिर आप कोई भी book या कहीं से भी आप अच्छा पढ़ सकते हो, मैंने पढ़ा है भी ये पूरा systematic third, पर जो competition exam है, उसमें जो time है, वो सबसे ज़्यादा meter करता है, इसलिए अपन time duration कम से कम में, अपन ज़्यादा से ज़्यादा question अपने को solve क करना, तो उसी का method discuss करना हूँ है यहाँ पर, देखो, और वैसे systematic method से करवाया हुआ है मेरा, ठीक है, तो आपन देखो, मैंने क्या कहा था, क्यूसन से आपने पूरा पढ़ लिया है, क्यूसन के बाद मैंने एक बात बोली थी एक वीडियो में, जब newtonian mechanics मैंने करवाई थी थोड़ा वो, तब मैंने यह बात बोली थी, कि मैंने कहा कि, कैसे अपन gaze कर सकते हैं, without detailed solution किसी question को, तो देखो, मैंने कहा था, उस situation में यह चेक करना है, कि जो options given है, उसमें कुछ ऐसे represent है क्या, x, t और v, तो इस तरह केगी velocity है, दीव है, तो आपको एक चीज पता है, at t equals to 0, जब time 0 है, तब mass क्या है, then mass m at rest, at a rest में, और rest में है, इसका मतर्ब displacement क्या होगा, उसका, x, t equals to 0, बस इतना ही आपको, काफी है, यह question solve करने के लिए, तो चेक करो, कि जब t equals to 0 है, initial condition, जब displacement कौनसी में 0 है, तो आपको चेक करना, displacement यह की होने है, पहले term cos में है, cos 0 की value कभी भी 0 नहीं होती है, मतलब यह option नहीं होगा, उसके बाद second, x, a equals to cos omega t, यह option भी नहीं होने वाला, इसको तो चेक ही नहीं करना दोनों हो, उसके बाद option t equals to 0 पर यह 0 हो रहा है, और यह भी 0 है, तो अब आपके more probability है कि इन दोनों displacement, तो एक काम करो, a ऐसे कैसे, sin का क्या हो जाएगा, cos omega t और omega t का omega, इस omega e को क्या लिख सकता हूँ है, b और cos omega t, ठीक है, अब यह चेक कर लो, कौल चे option में है, तो इसमें तो क्या है, b cos omega t और इसमें, vt equals to क्या है, a sin omega t, cos omega t और a sin omega t, यह sin omega t था option में, मेरे से दोनों option एक sin omega t था, ठीक है, इसको ध्यान रगी, option चेक कर सकते हो, iat jam 2015 में पुछा गया था, option a में तो दोनों sin है, और option b में एक sin है, और दूसरा cos है, तो velocity के आ रही है, अपनी cos वाली ट्रम वाली है, इसका अप्शन क्या होगा, अपना b option right होगा, इस तरीके से, यह कौन से, वीडियो पे based अपना, मैंने उस वीडियो में यह करवाया था, कि how to guess the answer without solution, अपन without solution के किस तरीके से अपन guess कर सकते हैं, तो easily इस question को अपन solve कर सकते हैं, the initial condition दीवी थी, अपने put किया, तुरनत answer किया, but lengthy method करोगे, तब भी answer वही आना है, और आप इस तरीके से करो, concept से करोगे, तब भी answer वही आना है, इसका अपना time duration आपका, कम हो चुगा तो पहला question यह था, अब अपन चलते हैं next question पे, क्योंकि आज जो ही वीडियो है, काफी important है, और complete रूप से इसमें अपन सारी की सारी problem based है, जो previous year examination में उनको अपन solve कर रहे हैं, तो देखते जाओ आज, और इस आज के बाद question को solve करने की habit डाल लो, तो क्योंकि जितनी आप theory पड़ोगे, कोई मतलब नहीं है theory का, क्योंकि theory numerical से ही आपकी clear होती चली जाएगी, मेरा वादा इस बात का, ठीक है, तो देखते हैं next question, तो अब एक next question ओर discuss करते हैं, यह भी IIT Jam में पूछा गया था, और जहां तक कि मैंने जो solution करवाएं, उनी से related है, देखो, इस बार क्या है, जो question है, option नहीं किवें, and t जो आता है, उसके अंदर, and at आता है, जो question से आता है, उनके अंदर यह पूछा गया था, question देखो, क्या है, question पूछा गया, at t equals to 0, a particle of mass m, having velocity v0, start moving through a liquid, kept in horizontal tube, and experience a drag force, मैंने जब भी first, first video देखो, जाके, उस वीडियो में यही बात कीची, जहा drag force की बात हो जाए, और क्या पूछा हो, time का concept पूछा हो, या velocity का concept पूछा हो, equation of motion से question, solve करना है, ठीक है, तो एक चीज़ clear हो गई, आपके दिमाग में, कि question कहां से solve होगा, equation of motion से solve होगा, that is, it covers a distance L, before coming to the rest, जब वो rest में आ जाएगा, तब उसको कितनी distance cover करेगा, L, if the times taken to the cover, the distance L by 2 and L by 4, add to T2 and T4 respectively, then the T2 by T4, ignore the gravity, पहले यगले ने बोलता है, gravity को include, नहीं करना है, तो आपकी equation of motion कहा थी, मैंने कहा था, F A, vector equals to F net, F net by M, यही था, F net क्या है यहाँ पे आपका, F net सिरफ only क्या drag force है नहीं, minus, देखो, tube नीचे गिर रही है, तब भी आपको, देखो, यह tube में जिसे कोई है, नीचे गिर रहा है तो M, G, और drag force always, उपर की तरफ काम करेगा, मतलब क्या है, K, D, X, Y, D, T, तो velocity तो इसकी नीचे है, पर drag force उपर काम कर रहा है, तो इसका मतलब drag force क्या हैगा, negative, तो A vector equals to क्या हैगा, F net का मान है, minus का K, और D, X, Y, D, T, ठीक है, तो जो यह M है, इसको इधर लेके जाओ, तो velocity acceleration क्या होता है, D2, X, Y, D, T, square, और plus K, D, X, Y, D, T, equals to 0, ठीक है, यह second order differential equation है, इसको D, square, X, Y, D, T, square, plus K, Y, M, और D, X, Y, D, T, equals to 0, अब यहां तक आने के बाद मैंने कहा था, solution आप किसी भी तरीके से करो, easy हो जाएगा ही, अब देखो, यहां से क्या करना अपने को, generally अपने को X, T, X, T, निकल जाएगा, तो आप L, by 2 रख दोगे, उसके L, by 4 रख है, ठीक है, तो इसको character equation में change करोगे, तो क्या है, मैं लिख सकता हूँ, M, square, और, plus K, Y, M, और, dx, by, dt, को क्या लिख दो, M, equals to 0, यहां से मैं M, common ले लूँ, तो अंदर क्या बचा, M, plus K, Y, M, और, equals to 0, that is, means, M की कितनी value possible है, M, equals to 0, possible है, और, M, equals to minus, का K, by M, possible, दो value आ गई, किसी भी differential equation की value आने के बाद, उसका general solution लिख सकते हो, general solution किस तरीके से लिखोगे, general solution आपको लिखना बताया हुआ भी है, पहले, तो general solution, देखो, x में न, d to x, by dt, square, तो देखो, x तो लिखा जाएगा, x, t, equals to, c1, और, e की power t, t, 0 की, जहाँ पे value 0 है, t, M, 0 है, value 0 नहीं, तो 0, plus, c2, e की power minus, k by m, और, t, यहाँ गया, आपका, x, t, यह, ध्यान में रखना, इस x, t, अब आपको, velocity, तो velocity एक बार, इसका derivative कर दो, तो, क्या आएगा, vt, equals to, c1, 0, c2, minus का, और, क्या आएगा, k by m, और, e की power minus, k by m, into, t, क्योंगे, देखो, e की power का, e की power, पर, k by m, t का, क्या आएगा, minus, k by m, और, t का, v, तो, यह, velocity आए, ठीक है, अब यहाँ तक आने की बाद, अपने को क्या करना है, उसके बाद, अपने को चलना है, देखो, किस तरीके से, धान से चलना देखो, अब आपको, at t equals to 0, पे क्या है, t equals to 0, पे क्या condition, t equals to 0, पे, आपको, rest में, तो, आपका क्या हो जाएगा, rest में, इसका मतलब, उसके पास, initial, कोई भी, velocity, नहीं है, तो, आप क्या करोगे, जब t equals to 0, लगाओगे, तो, यह 0, concept क्या बनेगा, आपना, c1, plus c2, क्योंकि unknown, जो value, जहें, इनकी value भी तो चाहिए, आपको, तो, c1 plus c2, equals to 0, that is, means, c1 equals to, minus c2, आपका, इस, concept से, एक value, तो, आगे, जितना मान, c2 का होगा, उतना ही, c1 का होगा, negative sign के साथ, अब अपन, velocity पे, बात करते हैं, velocity पे, question में, देखो, बोला गया, t equals to 0, particle of mass m, having velocity, v naught, start moving through, वहाँ से start रो, इसका, उनकी रेस्ट में था, मैंने एक, कर दिया, अब velocity, उसके पास initial कितनी है, v naught, तो, जब, v naught, initial है, equals to, vt की जगा, यह आ गया, equals to, minus का, c2, और k by m, ठीक है, और उसके बाद, equals to 0, रखोगे, तो, value क्या आ जागी, तो, यहाँ से c2 की value कितनी हागी, c2 की value हागी, minus का, v naught, by m, upon k, यह value हागी, तो, c1 की value आप डारेक्ट निकाल सकते हो, क्या, c1 की value का मतब, c2 के सिरफ, negative sign, अटेस्ट करना है, यहनि, क्या रहेगी, v naught, m upon k, यहाँ तक किसी को दिक्कत होनी नीचे, अब अपन बात करते हैं, सिर्फ क्या होगा, कि c1, c2 के लिए displacement की बात करते हैं, और velocity की बात करते हैं, ठीक है, बागी और सब portion, उपर का कोई भी काम नहीं आ रहा है, यहाँ तक तो, इसको मिटा देते हैं, अपन, चलो देखो, अब देखो, मैंने रखो, xt कितना आ गया अपना, xt c1 का मान, और c2 का मान, सब में v naught भाई हैं में, तो बाहर निकालो इसको, v naught m upon k, बाहर आ गया, अंदर क्या बचा, यहाँ बचा 1, 1 आ गया, यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा, देखो, c2 के value क्या है, minus, तो minus e की power minus t k by m, यही बचेगा, k by m, यहाँ गया, आ गया आपका, xt, इसके साथ साथ आपकी velocity क्या आएगी, velocity vt equals to आएगा, c2 का मान क्या है, c2 का मान है, minus, तो minus minus plus, तो क्या है गया, देखो, v0 m upon k, c2 का मान, साथ में चल रहा है, k by m, और e की power minus k by m into t, यहाँ पर value रख दी c2, तो k से k cancel out, m से m cancel out, value इतनी आई, vt, और इस v को निचल ले आओ, v0, ठीक है, equals to क्या है, e की power minus k m into t, e की power minus k m by t की value इतनी है, vt by v0, ठीक है, तो यहाँ से use करो इस concept को, यहाँ से, यह use करोगे, तो क्या value हैगी आपके पास, क्यूसन थोड़ा सा बड़ा है, पर डरना नहीं है, देगो, easy हो जाएगा, क्यूसन देगो, क्या है, यहाँ से value हैगी, x t equals to, और v0 m upon k, उसके साथ, 1 minus v, t upon v0, ठीक है, अब जब length, वो l cover कर रहा है, तो rest में आ रहा है, rest का मतलब, उसकी velocity 0 है, इसका मतलब, यहाँ पे जब l length cover करेगा, तब वो rest में आ रहेगा, rest का मतलब, यह part 0, और यह part 0, इसका मतलब, v0 m by k, इसका मतलब, आपको l की value पता चल गए, यह क्या है, v0 m by k, अब आपको एक चीज करना है, यह काम में आएगी, ठीक है ना, क्योंकि numerical value है, solve करना है, इसलिए, अब आपन बात करते हैं किसकी, देखो question को अच्छे से पढ़ोगे, यह concept थोड़ा सा clear है, तो आपके question solve होते चले जाएंगी, कहीं पर विदिकत नहीं आएगी, चलो अपन बात करते हैं कहां कि, यहां तो हो गया, अब वो कहरा कि, अब वो कहरा कि, अब वो कहरा कि, the distance l by 2 and l by 4 are t2 and t4 respectively, जब वो l by 2 cover कर रहा तो t2 समय ले रहा, और l by 2 और l by 4 ले रहा तो t4 ले रहा, तो क्या है, at l by 2 t equals to कि इतना है, t2 है, तो भाई साब रखो value, कहां रखोगे, इसी के अंदर रख दो, तो value क्या है, l by 2, वो दिकत, x t की चेक, उसके बाद आगे क्या चल रहा है, v naught m by k चल रहा है, कोई दिकत, यहां तक कोई problem नहीं है, आगे चलते हैं अपन, आगे क्या है, 1 minus, और e की पावर माइनस t k by m, t की जगे क्या value है इस बार, e की पावर माइनस t की जगे रखोगे, t2 m by k, कोई दिकत वाली बात नहीं, चलो, अब क्या करना, अपने को यहां से value, भाई अपने को ratio किसका पुछा, t2 by t4 गातो, t2 निकालना, तो t2 के लिए क्या करोगे, देखो, इसको इदर separate करो, तो 1 माइनस e की पावर माइनस t2 m अपन k, और k इदर a, और क्या जाएगा, value हैगी, k l अपन, और value साथ में कितने हैगी, k l और 2 v0 m, अब l की value आपके पास given है, v0 y m k, तो v0 y m k रखो, तो क्या आएगी, k v0 m अपन k और v0 m, क्या हैगी, तो यहाँ से value cancel out हो जाएगी, total value cancel out हो जाएगी, सिर्फ क्या बचेगा, 1 by 2, ठीक है, तो एक काम करो, क्या value आएगी, एक काम करो, इसको इदर ले के जाओ, और इसको इदर ले क्या हो, तो क्या आएगा, e की power minus t2 m upon k, ठीक है, और जो value आएगी, वो क्या आएगी, 1, इसको इदर ले के, इसको इदर ले क्या हो, तो क्या आएगी, 1 minus 1 by 2, वापिस से value क्या बचेगी, e की power minus t2 m upon k, और value आएगी, 1 by 2, अब anti-log लोगे, तो value क्या बचेगी, देखो, काफी lengthy question है, बट ऐसा नहीं है कि solve नहीं होगा, बहुत easy तरीके से, यादी concept के लिए रहे है, तो question solve हो जाएगा, देखो, anti-log-log के तो क्या आएगा, minus t2 m upon k equals to, और ln 1 by 2, तो log 1 की value 0, तो यह minus 1 by cancel out हो जाएगा, minus से minus है, क्या आएगा याँ से, t2 की value क्या आएगी, kym, ठीक है, और ln, ठीक है, और 2, ठीक है, तो देखो, k तो उपर तरला जाएगा, m नीचा जाएगा, ln 2, क्योंकि log 1 की value 0, तो log minus 2 आएगा, यह plus हो जाएगा, यह t2 की value आएगी, अब अपने को चाहिए, t1 की value, sorry, t4 की value, तो भाई साथ, t4 की value चाहिए, तो वापीस वही concept, t4 जब है, तब distance की तिकावर कर रहा है, वो l by 4, ठीक है, l by 4, उसके साथ, अपना क्या है, v0 m upon k, और 1 minus e की पावर minus tm upon k, यही है, e की पावर tm upon k, और t की जब है क्याएगा, t4, तो वापीस वही calculation है, वापीस l, k, और 4 v0 m, और 1 minus e की पावर minus t4 m upon k, अब आपको calculation करना ही जूरत नहीं, same portion है, l की जगे, कुछ भी चेन नहीं है, सिरफ 1 by 2 की जगे, 1 by 4 है, तो यहाँ 2 की जगे क्या दाएगा, 4 हा दाएगा, तो क्या दाएगा, t4 equals to solve करना ही जूरत नहीं, k by m, ln 4, अब आपको ratio किसका बुच्छा, t2 by t4 का, तो क्या दाएगा, k by से k m cancel, तो क्या दाएगा, ln 2 by ln 4, यह cancel solve करोगे, तो आएगा answer 2.4 बनाच, इस तरीके से आप किसी भी question को solve कर सकते हो, देखो, numerical approach बढ़ाने के लिए, आपको calculation करनी होगी, 101%, क्योंकि देखो, आपको knowledge कितना है, इदी आपकी mathematical calculation weak है, तो उसके बाद आप कितना ही knowledge रखो, आपको numerical solve करने पड़ेंगे, वहाँ पे इदी concept गलत हुआ, तो आपके option choose नहीं कर पाऊगी, तो calculation थी, अब इसके अंदर गुशेंगे, अपन classical mechanics के, क्या करेंगे, classical mechanics के अंदर गुशेंगे, complete cover करेंगे, last जब तक video आएंगे, अपन इसके उपर basis पे, अभी तक तो कुछ भी numerical नहीं करवाए, मेरा target है, 700 से 1000 numerical करवाना, इस video के, इन video के अंदर, ताकि आप क्या कर सको, numerical approach आपकी सही कर सको, कर सको, तो एक question ये था, अब आगे next question पे चलते हैं, जैसे की, next जो examination में पूछा गया है, उस पे चलते हैं, ठीक है, question solve करते हैं, जहां भी मिले, कहीं से भी मिले, कहीं से भी, चाहे हो 11, 12 हो, चाहे BAC, MSC, IAT, JEM, NET, GATE, TIFR, पर जहां से मिले, वहीं से solve करो, नहीं आ रहा, कमेंट बॉक्स में डाल दो, solution मिलेगा, कहीं न कहीं, गुरूपों में share कर दो, कोई ना कोई तो मिलेगा, सिर्फ इना दिमाग का, जो solve कर सकता है, ठीक है ना, आपको benefit हो ऐसे, तो अब एक next question और देखते हैं देखो, किस तरीके से, ये भी मैंने करवा चुका हूँ, इस बार मैंने क्या है, graph load करवाया है, क्या है question, एबालोग बास M is falling freely under gravity, through a viscous medium in which the drag force is proportional to the instantaneous velocity V, of the bone neglecting the bouncing force of the medium, which is one of the following figures, following figures, best description, describe the variation of V as a function of T, ठीक है, इस टाइप equation में खूब करवा चुका हूँ, अब आपको velocity और T के अंदर relation निकालना है, और वो चेक करना है कि इनमें से कौन सा graph यहाँ पर best describe करेगा इसको, ठीक है, तो इसके लिए आपको मैं बता चुका हूँ, कि always equation of motion कार्ण में लेनी है, बस एक चीज ध्यान में रगनी है, क्यूसन ध्यान से पढ़ना है, और क्यूसन पढ़ते ही यह क्यूसन में कम से कम equation of motion की, जो based problem उन पे 3 से 4 क्यूसन करवा चुका हूँ, वापिस से equation लिया है मैंने, तेको equation of motion क्या होती है, एक वेक्टर इक्वल्स टू, एक नेट, एक नेट बाई, एम, यही होती है, एक वेक्टर, एक नेट, मैंने कहा था, एक नेट निकालने के लिए, एक बोल है, मास एम है उसका, फ्रेली डाउनवर्ड नीचे की तरफ आ रही है, यह मतलब M, एक ड्रेट फोर्स काम कर रहा है, जो कि velocity के क्या है, instantaneous velocity के proportional to, इसका मलब KV, by F, is proportional to V लिख सकते हो, और F इक्वल्स टू KV, और यह भी constant, ठीक है, तो velocity के direction इधर है, तो यह वाले positive force है, और यह negative force है, तो आप क्या करोगे, M, G positive है, और minus KV negative, equals to M, वही अपना तो velocity के पुछा है, तो DV by DT, at time T के formula, यह काम में आएगा, acceleration का, और M, G, minus KV, by M, ठीक है, अब इसको solve करना की जर्द नहीं देखो, इसको इसके नीचे लगो, इसके इसको नीचे और integration कर दो, तो क्या आएगा, integrate DV upon M, G minus KV, equals to 1 upon M into T, अब limit देखो, starting point 0 से start कर रहा है, और T के उपर पूछा आपने को VT, ठीक है, किसी time T पे, ठीक है, और time का होगा 0 से T, तो इसका integration करोगे तो क्या आएगा, minus का 1 upon K, LN, और M, G minus KV, और limit क्या हैगी इसकी, 0 से VT, और equals to T by M, देखो, बार बार integration नहीं करेंगे, इसको T मानेगे, वो मानेगे, कुछ में नहीं, 1 upon X की form मन रही, 1 upon X का log X, और X का क्या होगा, derivative होगा नीचे, तो V का तो गए 1, और minus का K, यहाँ से इसको solve करोगे, तो क्या वेलियो हैई देखो, यहाँ आएगा, LN, और M, G minus KV upon M, G, क्यों? क्योंकि देखो, पहले V रखोगे, तो यह पूरा आएगा, 0 रखोगे, तो यह वेलियो 0, M, G आएगा, तो लोग A minus, लोग B बनेगा, लोग A upon B उसको रख देगे, equals to minus, इसके को इज़र ले जाओ, तो KTY, M, ठीक है, यहाँ से इसको क्या निक होगे, NT लोग लोग है, तो 1 minus, M, G, M, G, KV upon M, G, equals to E की power minus, KTY, M, होगा है क्लियर, अब वेलो V चाहिए, तो V की वेलो क्या आएगी, तो को ध्यान से, V की वेलो क्या आएगी, K, V, V की चाहिए ना आपको तो, V equals to, ठीक है, इसको इधर लेके जाओ, और इसको इधर लेके आओ, तो क्या आएगा, V, K, V, upon M, G, equals to, 1 minus E की power minus, T, K by M, ठीक है, V चाहिए, तो V equals to, आगया, K upon M, G, और 1 minus E की power minus, T, K by M, यह लोग का रिजेंट लास्ट, ठीक है, अब आप बता सकते हो, इजीली, देखो, फैस्ट ओप्सन देखो, स्टेट लाइन है यहां तक, तो इसका मतलब, possible ही नहीं यह ग्राफ तो, स्टेट लाइन तो होई नहीं सकता, Y, वराबर, MX का कोई भी ग्राफ ऐसा, possible नहीं है, यह, स्टेट लाइन, यह, हो नहीं सकता, possible नहीं है, इस तरह की safe भी कुछ भी नहीं है, अब option बचे 3, यहां से, slow बढ़ेगा यह इस तरीके से होगा, तो इन दोनों का check करना आपको, सबसे पहले आप check करो, कि T equals to 0 के उपर, क्या रही वेल्यू 0, तो दोनों में 0 आ रही है, बढ़े एक चीज देखो, जैसे जैसे आप infinite ले जाओ, E की power infinite ले जाओ, तो वेल्यू की आएगी, स्टेट हो जाएगा, मतलब इसके infinity की वेल्यू की आज़ा है, 0, तो वेल्यू आएगी, K upon mg, कोई ना कोई constant, तो इस तरीके से constant यह graph हो रहा है, ठीक है, इस तरीके जागे, तो इस तरीके से graph कोई साटिस्क्राइब कर सकते हैं अपन, यह वाला, तो option कोई चागे हैं, fourth, बस आपको क्या करना है, systematic से चलना है, जो पीछे के वीडियो जहें, उनको complete ले, आपको एक-एक वीडियो को carefully read करना है, उसके बाद अपने notes प्रिपेर करने, उसके बाद कभी भी वीडियो नहीं देखना है, अपने खुद के concept बनाने है, और जितने भी problem है, उनको solve कीजिए, जैसे मैंने ये problem solve की, अब और problem को solve करता है, ये video complete problem पे based है, और भी video इस पे बनाएंगे अपन, ग्लासिकल मेकेनिक्स की, मैंने का 700 से 1000 problem, अपन यहाँ video में discuss करेंगे, ग्लासिकल मेकेनिक्स की, तो complete each topic से आपको probability है, कि 30 से 35 जो problems है, वो अपन solve करेंगे, ठीक है, तो अपन देखते हैं next question, तो अपने एक next question और देखते हैं, आज problem based काई वीडियो है, तो complete problem पे discuss करेंगे, तो एक question और है, यह problem है, एक particle of mass M is moving along the positive x direction, under a potential Vx equals to half kx square plus lambda 2x square, k and lambda are positive constant, लिखावा है side में, इखो, if the particle is slightly displaced from equilibrium position, it oscillates with an angular frequency omega, ठीक है, your answer in units of root k by m, na integer, तो इस type के जब question मैंने बोला था, frequency निकालने के लिए, तो मैंने एक चीज बोली थी, potential दिया हुआ है, तो पहले potential को क्या करो, Vx जो given है, उसको, क्या करो, dvy, क्या गरो, dvy dx, at x equals to, x not equals to 0, next note क्या था, equilibrium point था, मैंने जो वीडियो, जो पहले बना, खाऊ, stable equilibrium point वाले पे, वहाँ से मिलेगा यह concept complete, तो del vy by delta x, x बराबर, x not equals to 0, इसका मनलब इसका एक बार derivative करना, तो क्या आएगा, 2 k x, 2 से 2 cancel, k x not, ठीक है, उसके बाद plus, और plus क्या होगा, minus, योगि नीचे x square, तो minus 2, 2 से 2 cancel, तो minus lambda upon x cube, यानि x not cube equals to 0, तो यहाँ से x, इसको इदर ले क्या हो, तो x not, power 4 lambda by, k, यह है गा, x not का मान कितना आगे बाई साब, lambda upon k की power, 1 by, 4, यह आगे, equilibrium point, अब आपको omega निकालने के लिए, क्या बता है होगा है, root k by m, अब root k by m, तो मतलब k चाहिए, k का मतलब d2, v by dx square, at x बराब, x not, double derivative of, potential, ncl at x बराबर x not, value क्या होनी चाहिए, value क्या आनी चाहिए, negative आनी चाहिए, ताकि वो stable equilibrium हो सके, मतलब, पहले maxima और minima चेक करना आपको, ठीक है, तो minimum, अब देखो, sorry, negative नहीं, positive आनी चाहिए, क्योंकि minimum चेक करना है, हाँ, तो देखो, उसके बाद क्या करना, आपको d2 by dx square, तो इसका एक बार क्या करो, derivative वो आपिस से करना है, तो यहाँ से क्या है गए, यहीं से निकाल देओ, k, और minus minus plus, 3 lambda upon x naught की power 4, यह इसका आगया क्या, k, तो अब क्या करना है आपको, root k by m, but x naught की जिके value भी तो पुट करनी है, तो value पुट करो, k की value क्या है, k plus 3 lambda, x naught की value इतनी है, lambda upon k, k और 1 by 4 से 4 cancel, तो क्या आगया, lambda से lambda, k उपर जाएगा कितना आगया, 4 k, तो यहाँ से omega कितना आजाएगा, root k by m, ठीक है, k कम, इस कमान कितना है, 4 k, omega equals 2 आगया, 2 root k by m, इसका अब लग, इसमें तो पूछा ही इस unit के अंदर, तो value कितनी आगया, omega आगया, 2, तो answer कितना होगा, 2, इस तरीके से, आप कोई भी question को solve कर सकते हो, और भी question अपन देखते हैं, आगे देखते हैं, next question, आज काफी question discuss करेंगे हैं, ठीक है ना, चलो आप next problem पे, discuss करते हैं, तो आज problem का ही session है, इस position in matter is given by, rt equals to 5,5 cap, minus 2t square j cap, ठीक है, उसके बाद the angular momentum of the particle, at t equals to 0, about the origin, kg meter square second inverse is, ये पुछा आपको, angular momentum पुछा दो, तो देखो, ज़्यादा, किल्कुशन करने की ज़रूत है, नहीं angular momentum क्या होता है, r cross p, ये लो, तो आपको angular momentum निकाल ले के लिए, क्या चाहिए, p चाहिए, तो p के लिए आपको क्या चाहिए, p vector equals to, क्या होता है, m into v vector, इसका मज़, that is v चाहिए, और v के लिए आपको hint dv equation में, position dv r t, तो v क्या हो जाएगा, v equals to dr, upon dt, तो क्या होगा इसका, take respect में ये 0 हो जाएगा, ये minus 2 से 4 हो जाएगा, और t और j cap, ये होगा, minus का 4 t j cap, आप अपने को momentum निकालना है, तो p vector बराबर कितना हो जाएगा, m into v vector, चलो भाई साब, m कितना दिया हो है, 2 kg दिया हो है, तो 2 into, minus का 4 t j cap, इसका मतलब, minus 8 t j cap, yellow आपका momentum आगे, angular momentum निकालने के लिए, r से cross product करना है, तो r का मतलब क्या है, r का मतलब है, 5 5 cap, और minus का 2 t square, और j cap, और आपको क्या करना है, cross product करना है, किसके साथ cross product करना है, cross product करना है, j के साथ, ठीक है तो cross j cap कितना है minus का 8 j और t तो j cross j तो क्या जाएगा च्रड़ जाएगा value बची i से cross करना j को i से cross j यानि आप क्या जा रहे हो i cross j ठीक है i cross j इसका मतब k आएगा k अब k क्या आएगा minus का आएगा तो कितना आएगा 8 into 5 कितना हो जाएगा 40 minus का 40 और क्या direction आएगी t और direction kick है यह आएगा बढ़ते को t की value कितना दिया हो है क्या value दिया है t t equals to 0 t equals to sorry t equals to 2 है इसके इंदर questions में दिया हुआ था मैंने 0 put कर दिया t equals to 2 है तो 40 कितना हो जाएगा minus का 80 t की जिएगा 2 रखोगे तो 80 होगे into k cap तो minus का 80 k cap कहा option में ग्यून है यह रहा तो option B is correct ठीक है origin के about पूचा था एक questions और है जैसे अपन मैंने generally discuss किया इस question को इसको देखते ही पता लग जाना चाहिए बढ़ ऐसा concept आपको पता भी होना चाहिए ताकि आप आगे जब कोई questions solve करें अपन तो आप उस concept को use कर सको देखो क्या question में दिया हुआ है यह भी gateway question कुछा गया तो the scalar potential corresponding to force यह force दिया हुआ था force क्या दिया हुआ आपका force given है f equals to i cap और 7 में दिया हुआ है y plus z अब इसके corresponding आपको potential पूझा है तो मैंने जब वो concept करवाया था पीछे previous video में तो यह बात बोली थी कि जब कोई force दिया हुआ है उससे आपको potential find out करना है कि इसके corresponding यह force है तो उसके लिए required condition है कि conservative force हो ठीक है तो पहले आप check कर लें कि conservative है या नहीं है तो देखो इस field को मैंने concept रता है था conservative force के अंदर कि इस type की situation होगी f x i cap plus f of y j cap plus f of z k cap तो वो क्या होगे conservative field होगे यहाँ तो क्या होगा i के साथ y आ रहा और z आ रहा that is means यह conservative field नहीं है और आप इसका कर निकाल के क्या कर सकते हो यहाँ डेल क्रोस f करोगे तब value 0 नहीं आएगी that is means यह force क्या है conservative force नहीं है तो check करने की भी required condition condition नहीं है कि आप इसको check करो option given है does not exist तो क्यों exist नहीं कर रहा क्योंकि f is not conservative force ठीक है यह simple simple question थे अब देखते है next question जो अपनने पीछे के videos करवा है उनकी उनी concept के उपर देखो एक question और देखते है अपन get 2006 में पुछा गया था और पुछा क्या गया है मैंने concept करवा चुका हूँ मैं इसी concept पे a question है a particle of mass m is constrained to move in a vertical plane along the trajectory given x equals to a cos theta y equals to a sin theta where a is constant उसके बाद कुछा है the language of particle age and उसके बाद दूसरा question कुछा था उसी के अंदर the equation of motion is of the particle मैंने उसके option नहीं लिखे है option मैंने a के ही लिखे है the language of particle तो क्या वो लगा है vertical plane के अंदर particle move करना जिसकी equation यह तो क्या equation यही possible है देखो यह लो और x equals to a cos theta मन्दा particle यहां है step step से sphere के उपर move कर रहा है ठीक है और यह angle theta है ठीक है इस तरह यह situation है अब आपको पता है मैं particle on a sphere के उपर lengrajin करवा चुका हूँ lengrajin था अपना l equals to half m x dot square plus y dot square और minus mg y यही था mg hy अब देखो x और y का relation यहां पे है x और y में डारिक नहीं पूछा देखो theta की ट्रम में दिया हुआ है तो इस तरीके से क्या होगा आपने को x और y की relation पता करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा relation पता करना पड़ेगा two dimensional है x और y के अंदर x और y के अंदर एक relation दिया बात इसलिए link raijin यह हो जाएगा direct बट अपने को link raijin तो पता चल गया बट यह option इस तरीके से नहीं given है अपने को option theta में पता है तो इसलिए अपन x को क्या निकालेंगे x dot निकालना पड़ेगा क्या निकालना पड़ेगा x dot x dot क्या आएगा देखो x dot आएगा x constant है a और cos theta क्या होगा minus का sin theta और theta क्या होगा theta dot ठीक है same situation y dot क्या आएगा y dot आएगा a और sin theta का होगा cos theta और theta dot यह होगा तो आप जैसे ही इनकी value रखोगे यह आप put करोगे तो क्या हैगा langarajian equals to half x dot square x dot का मतब a square तो common है तो बाहर पटको a square को यह लो बाहर पटक दिया उसके बाद क्या है sin square theta plus cos square theta theta dot बारा यह 1 हो जाएगा तो क्या आएगा theta dot square ठीक है यह आगया kinetic energy minus potential energy mg hy y का मतलब क्या दियावा y का a sin theta तो a sin theta यह location link ragin option कौन सा है देखो option fast में cos theta है second में sin theta है m minus का है option d में plus है option b correct ठीक है इसी तरीके से आपको इदी link ragin पता लग गया है तो equation of motion आप क्या कर सकते हो easily find out है कर सकते हो क्योंकि equation of motion में time pass नहीं करेंगे अपन बार-बार क्योंकि time pass करनो ने equation of motion तो कम से कम निकाली सकते हो equation of motion इसका क्या हैगा थेटा वेरिये वाला तो theta की respect थेटा डोट के होगा तो dy dt और theta dot की respect में derivative कर होगे तो 2 2 से 2 cancel m a square m a square theta dot ये लोग minus ये है और इस बार किसके respect में होगा theta dot के तो क्या होगा minus minus तो हो जाएगा plus और mg और a as it is और sin theta का क्या होगा cos theta ठीक है तो यह आगया cos theta अब इसको थोड़ा सागी सोल करेंगी तो क्या वेल्यो आगी देखो m a square theta double dot plus m g a cos theta equals q 0 ठीक है क्योंकि देखो हाँ sin theta का cos theta होगा तो यहाँ से क्या होगा theta double dot m से m cancel a से 1 a cancel क्या हैगा theta dot double dot g upon a or cos theta equals to 0 that is equation of motion यह क्यूसन लिंक से पूछा गया था get के अंदर तो इस तरीके से easy-easy portion पूछे जाते हैं classical mechanics में आप किसी भी तरीके की problem solve कर सकते हो एक और बाद दाता हूँ पीछे की जो वीडियो है उनमें मैंने iat gem में question करवाया है जिसके अंदर actually क्या हुआ कि मैं अभी मेरे को धान में आया है कि वहाँ पे ln 2 by ln 4 करवाया है मैं वो mistake है as it is क्यों क्योंकि जब अपने जो पीछे जो इसकी थोरी करवाई है उनहीं पर बेस्द है दोनों क्यूसन ठीक है तो एक जो पहला क्यूसन है उसमें पूछा गए एक पार्टिकल इस मूविंग अंडर दे action of a generalized potential function of q and q dot equals to 1 plus q dot q square the force is मैंने जब भी बोला था जब potential दिया हुआ हो तो मैंने एक other other form of language equation of motion की करवाई थी और वहाँ पे पूछा था यदि force पूछा आप हो तो उसमें क्या लगाना आपको देखो force यदि q पूछा है तो आपको d by dt और del v by delta q dot और minus d v by d q ये निकालना हो तो force मिल जाएगा force की equation बता ही थी मैंने अब देखो एक बार क्या करना है देखो d by dt derivative q dot की respect में q dot की respect में करोगे तो क्या आएगा देखो 1 upon q square 0 q dot का 1 तो क्या आएगा 1 upon q square ठीक है उसके बाद आपको minus अब q की respect में करना है q की respect में क्या करोगे देखो 2 q cube r साथ में क्या आएगा 1 plus q dot ठीक है यह आपका क्योंकि इसके लिए तो उपर जाएगा तो minus 2 तो minus 2 आगया q cube ठीक है minus already अपनी equation of motion में था तो क्या आएगा plus अब इसका करना है तो क्या होगा देखो minus का 2 और q cube ठीक है और क्या आएगा साथ में q dot क्या आएगा q dot plus में क्या चल रहा है plus 2 upon q cube और plus का q dot 2 upon q cube तो यह तो हो गया cancel out 2 upon q cube बचा तो option कौन सा क्योंने है option size correct option इस तरीके से आप जनल जनल केलकुरिशन easily कर सकते हो ठीक है तो देखो जब भी कोई question आपको मिलता है तो पहले यह देखे कि वहां उसका concept कौन सा यूज हो सकता है ताकि अपना जो time duration है वो कम से कम कर सके क्योंकि यह time duration कम से कम होगा तभी आप maximum marks गेंड कर सकते हो competitive examination में तो देखो second question और देखते है अपन फटा फट देखो two bodies of mass m and 2m are connected by a spring constant a spring constant k the frequency of normal modage मतलग एक mass इस तरीके से attached है spring से ठीक है और spring constant k given है इसका मैंने एक concept करवा चुका हूँ बार-बार इसको displace किया था मैंने x1 इसको displace किया था x2 उसके बाद lingrajin लिखा था उसके बाद potential energy और उसके बाद क्या अपनी normal mode का जो अपना जो method small oscillation theory का उससे मैंने इसका accurate solution निकाला था तो इसका जो accurate solution होता है वो angular frequency का होता है root k by mu that is where mu क्या था where mu is reduced reduced mass अब मैंने reduced mass का concept बता चुका हूँ मैं m equals to m1 m2 upon m1 plus m2 यही होता है तो आपके पास mass क्या दिया बाए first mass था 2m और second mass क्या है 2m mass m and 2m m and 2m mass दीवे इनका reduced mass निकालो तो reduced mass क्या होगा m equals to क्या हैगा 2m square upon 3m m से m cancel क्या गया 2m upon 3 that is आपको निकाल मनलब calculation करने की जरूरी नहीं है क्या आएगा omega root k by mu mu की जगे 2m और 3 उपर चला जाएगा ठीक है 3 उपर चला जाएगा वीडियो काफी बड़ा होने की बज़े से uploading में problem आती है इसलिए हम जो second video है problem based इनके उपर classical mechanism का वो second video में डाला जाएगा और इसमें जो fast video है इसके जो fast portion है वो language into Hamiltonian conversion का है और इससे जो पहले जो video डाला गया था उसका जो last portion है वो भी language into Hamiltonian का conversion का है और आपको सिर्फ 5 second से ज़्यादा time नहीं लगेगा language into Hamiltonian और हमिल्टोनian to language into conversion में तो लगातार जिस तरीके से आप आज problem solve कराई उसी तरीके से आप खुद कीजिए जहां से भी आपको problem मिलती है और अपन जब next time मिलेंगे तब problem based पर ही मिलेंगे और उसके बाद Hamiltonian और Hamiltonian और लेंगराजिन में क्या relation है उन पर based energy conversion पर बात करेंगे तो एक तो like करें, comment करें और subscribe करें और comment करके जरूर बताएं हमें जैसा भी हमारे जैसा भी हमें जो problem है आरी है उनको हम solve करेंगे और आपके साथ complete classical mechanics 10 से 15 days में आपको complete कराने की कोशी से जरूर करेंगे धन्यवाद